विद्याले को सिख्छा का मंदिर कहा जाता है और इसमें पढ़ाने वाले सिख्छक को गुरू का दर्जा दिया जाता है उनके जिम्मेदारी नौनी हालों को तराश कर देश का बेहतरीन भविश्य बनाने की होती है आज उसी शिख्छक का एक सर्मनाक करने वाला वीडियो वायरल हुआ है शराप के नशे में धुत्थ होकर स्कूल में पहुँचा स्कूल की फर्च पर वो लेट गया हद तो तब हो गई जब वो खुले आम स्कूल में ही पेशाप करने लगा शिख्छक की स्कर्टूट का आसपास के ग्रामणों ने वीडियो बना लिया अब वो तेजी से वायरल हो रहा है वायरल वीडियो में साप साप देखा जा सकता है कि कैसे एक शिख्छक शराप के नशे में स्कूल के परामदे में पड़ा है और टालेट भी कर रहा है ये मामला देवघर जिले के जसी डिस्ति एक विध्याले का है वायरल वीडियो की जानकारी जैसे ही देवघर के डिडिसी वो हुई तो उन्होंने वीडियो की जांच के आदेशनी मामले की जांच की गई प्रथम द्रिष्टिया साबित हुआ कि ये देवघर के जसी डिस्ति मंगना सार उतकरमित प्रात्म की विध्याले का है देवघर के डिडिसी उमार ताराचन ने कहा कि जिला शिक्षा पदादीकारी खिलहाल रांची में है लेकिन आदेश जारी कर दिया गया है शिक्षक पर विवाग ये कारवाई की जाएगी उन्होंने कहा कि किसी भी सूरत में अनुशासन हिंता बरताष्ट नहीं की जाएगी विडियो वारल हो जिसमें ये प्रतीत हो रहा है कि उसी विध्याले का सिक्षक जो है बरामदे में लेटा हुआ है जिसको बताया जा रहा है कि वह डारों के नसेव है साथी साथ एक और सिक्षक है जो साथ में है और वीडियो पुरा कैप्चर किया गया है वो संधान में लिया गया है तंकारी DSC को आदेशी थी किया है कि उसको विरिफाई कर ले अगर उसमें सत्यता प्रतित होती है, तो सस्पेंट करके विभादी कारवाई चलाए है। इसमें निदेशित करने कोई जरूरत रहे हैं। जो Civil Services Conductor राजी सरकार का उसमें क्लियर ने लिखा हुआ है कि किसी तरह का अगर इसके विरुद में या विचलन करते हैं उस कारवाई में तो सवाई कि उन पर जो दंडात्म कारवाई जो आगी अनुदेश या गाइडलाइन्स हैं उसके हिसाब रहे हैं। देश्वा न्यूज के लिए जारखन से अशोग कुमार की रिपोर्ड सिर्फ खबर दिखाना देश्वा न्यूज का मकसद नहीं। देश्वा न्यूज की कोशिश है कि समाद की सूरत बदलनी चाहिए। अलाना